राज्य सरकार ने दूत उत्पादकों को सपसीडी देने का फैसला लिया है गाई के दूत की सपसीडी में बड़ोतरी महायूती सरकार के फैसले से दूत की कीमतों में गिरावध होने के कारण ये सपसीडी दी जाने वाली है एक अक्टूबर से योजना कलाव राज्य की और से 7 रुपई की सबसीडी बैंक खाते में जमा की जाएगी राज्य कैबिनेट की बैठक में 50,000 रुपई की सबसीडी देने का वैसला लिया गया है इस फैसले से किसानों को दूद के लिए 35 रुपई प्रती लीटर की कीमत मिलती रहेगी दूद संगटन दूद उतपादों को प्रती लीटर 28 रुपई का भुक्तान करेंगे जबकि सरकार 7 रुपई से उपर की सबसीडी देगी दूद उतपादों को के बैंक के खाते में 7 रुपई प्रती लीटर की सरकारी सबसीडी जमा की जाएगी राज्य में गाय के दूद की गिरती कीमत के कारण महायूती सरकार ने दूद उतपादों को सबसीडी देने का फैसला किया है यह योजना 1 अक्तुबर 2024 से लागू होगी दूद उतपादों को के पीछे खड़ी है महायूती सरकार महागडवंदन सरकार